ये जो ब्लॉक है इसका प्राइब में ये चेंड कर लो हाई होता है वालिम इनलजी दरहों चैने इसको आगे चलाती है तिस इसलिए पीछे का पता नहीं होता ना ये फिर मैंने इसको जड़ किया है तो यह देखें मैंड को फ्रेश कर देती है तो इस टाइम मैंड भी फ्रेश है और काम भी फ्रेश फ्रेश हो रहा है कर दो झाल झाल यह गलत मूव होने से फिर यह है कि मूव आगे से वह कम होना चुरू हो जाते हैं तो तीन अजार एक सुसाठ स्कूर हमारे बस इस्टम मुझूद है तो चौन सट एक सोट हैस बन गया है और यह चौन सट एक सुट हैस इस तरह से आगे बनेंगे तो मेरी पूरी कुशिश है क मैं ज्यादा चीव करूं तो यह चीव होता जाता है खुछ से बस आपने साई टाइम पे और साई चीज को आगे पहलाना है और यह बहुत ही बेतरी अंदाज में गेम कहले जाती है तो मेरे ख्याल से यह नमबर वन गेम है जो आपके माइड को फ्रेश करती है जगा ना होने के बावजूद आप उस असी जगा पर क्लिक कर देंगे जहां पर यह विंपड़ा हुआ है तो वह वहीं पर ही माज हो जाएगा आपको ज्यादा टैंशन लेने की भी जूरत नहीं है जगा है नहीं है तो उसी जगा ख़र में करना है जस्ट और फिस जगा ही बर्ज हो जाता है जैसे कि मैं आपके सामने आपको दिखाना चाह रहा था कि टिंचन लेने वाले बात इसमें कोई नहीं है जेस्ट बेतरीन और अच्छे अंदाज में ये खेलता जाता है चूंकि हमारे पास अब जगा कम होती जा रही है तो थोड़ी सी जो है वो टैंशन बढ़ना शुरू हो जाती है लेकिन आपने बिल्कुल भी टैंशन देनी ये लेवल तो दुबारा से भी शुरू हो सकता है त तो टैंशन आपने साइड पर रख देनी है टैंशन का तो कोई काम ही नहीं है या पर है ये बेतरीन अंदाज में बाज होगा